विकास के इस दौर में भारत में आज भी ऐसे कई इलाके हैं जहां पीने के पानी के लिए काफी मशक्कत करने परती है आज भी कई दूल दराज गाओं में महिलाओं को मीलो दूर पैदल चलने के बाद पीने का साप पानी मिल पाता है ऐसे में उन महिलाओं की इसी तकलीफ को समझने के लिए अभी नेता अक्षे कुमार 21 किलो मीटर तक पैदल चल पड़े लेकिन अक्षे कुमार का ये पैदल चलना उन पर ही उल्टा पर गया है वो सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे है दरसल अक्षे कुमार हाली में देश भर में हो रही पानी की समस्या को लेकर हो रहे एक प्रोग्राम दम मिसन पानी वाटर थोन में पहुचे बतादे की दम मिसन पानी वाटर थोन पानी की समस्या और पीने वाले पानी को बचाने के प्रती लोगों को जागरुक करने के लिए News 18 India और Harpik India की एक पहल है इस प्रोग्राम में पहुँच कर अक्षे कुमार ने उन महिलाओं के दर्द के बारे में बात की जो रोजाना साब पानी भरने के लिए मीलो दूर पैदल चलती है इस इवेंट में अक्षे कुमार ने 21 किलोमीटर तक ट्रेड मिल पर पैदल चल कर ये मैसेज दिया कि तमाम औरतों को आज भी सिर्फ साब पानी पीने के लिए हर रोज ऐसा करना पड़ता है ट्रेड मिल पर चलते हुए ही उन्होंने ये भी कहा कि मैराथन के दोरान एतलिट्स के लिए कुछ दूरी पर पानी की विवत्था की जाती है लेकिन असल जिंदगी इससे अलग है हमें उन महनतकर्ष महिलाओं की तकलीफ को समझना ही होगा और पानी जरूर बचाना होगा ताकि उन्हें यानि महिलाओं को इस तरह की परिशानियों का सामना ना करना पड़े इसके अलावा इस प्रोग्राम में अक्षे कुमार ने रोजमरा के जिंदगी में पानी बचानी के तीन असान तरीके भी बताएं पहला अगर आपके यहां कोई महमान आता है तो आप उसे सिर्फ आधा गिलास पानी ही ओफर कर सकते हैं अगर उसे और पानी चाहिए होगा तो वो मांग लेगा दूसरा सोचालियों में पानी के स्मॉल टैप इस्तिमाल करने की भी सलाह दे तीसरा पानी की बरबादी रोकने के लिए हमें घरों में सेंसर टैप का इस्तिमाल करना चाहिए जहां इस event में महिलाओ के इस दर्ध को समझने के लिए अक्षे कुमार ट्रेड मिल पर 21 किलोमीटर पैदल चले लेकिन बावजूद इसके महिलाओ के इस दर्ध को समझाने के लिए अक्षे कुमार जो तरीका अपनाया उसकी वज़ा से ववह अब सोसल मीडिया पर ट्रोल हो रहे हैं रोहित बीश्ट नाम के यूजर ने अक्षे कुमार को ट्रोल करते हुए ट्वीट किया भाई इतना पैसा है अक्की के बाद थोड़ा इनके उपर खर्च कर देंगे तो नाक नहीं कटेगी सहनुबूती दिखाने का क्या फाइदा ये तो हर कोई अमीर आदमी करता है देव नाम के यूजर ने अक्षे कुमार की ट्रेड मिल पर चलने को लेकर लिखा उमीद है एसी का टेंपरेचर समाने होगा एक ट्वीटर यूजर ने लिखा अक्षे कुमार ने पानी भरने के लिए दूर तक जाने वाले महिलाओं के दर्द को समझने के लिए 21 किलोमीट ट्रेड मिल पर चले कोई सेंसे इस बात की 50 रुपे काटे इस ओवर एक्टिंग के वहीं दूसरे यूजर ने लिखा अक्षे जी ये ड्रामा क्यों आप सिर्फ ट्रेड मिल पर चलकर कई किलोमीटर तक पानी भरने जाने वाली महिलाओं का दर्द नहीं समझ सकते हैं इन ज जैसा की आए दिन देखने को मिलता है कि बॉली बुडविनेता अक्षे कुमार फिल्मों के अलावा समाजी कारेकरमों में भी हिस्सा लेनी की वज़ा से अकसर सुर्कियों में रहते हैं वह कई समाजी क मुद्दों पर खुल कर अपनी राय रखते हैं लेकिन इस बार यावरन पोस्ट